गुड मॉर्निंग कैसे हैं आप? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे, विचारों में सकारात्मकता होगी। क्या लगा था आपको? आपकी khushboo indori आपका साथ छोड़ देगी। एक दिन का वीडियो स्किप हुआ है है ना? वो थोड़ा सा पेट दुखने लगा था। अरे हो जाता है, थोड़ा कम ज़्यादा हो जाता है ना खाने पीने में तो थोड़ा हो जाता है। लेकिन मैं आपका साथ नहीं छोड़ूँगी, ना आपको छोड़ने दूँगी, क्योंकि मैं आपके परिवार का और आप मेरे परिवार का एक अहम हिस्सा बन गए हैं, है ना? तो फिर आज का ब्लॉग स्टार्ट हो गया। आप बने रहिए मेरे वीडियो के साथ, पूरा वॉच कीजिएगा, अपना सपोर्ट दीजिएगा और अपना रिश्ता हम दोनों का अटूट बनाए रखिएगा, ठीक है? परेशान मत होना, विचारों में सकारात्मकता बनाए रहना, मुस्कुरा के सभी परेशानियों का हल निकल आता है। हम लोग सब मिलकर साथ इस जो कोरोना महामारी फैली हुई है, जो पूरे देश में, पूरे विश्व में इसका आतंक फैला हुआ है, हम धीरे धीरे इससे ऊपर हो जाएँगे, फिर हम लोग सब मिलेंगे, फिर हमारे जीवन में खुशियाँ आएँगी, फिर हम सब लोग पुराने दिन वापस आ जाएँगे, फिर हम लोग अच्छे से हंस के मुस्कुरा के एक दूसरे से मिल के हमारा काम बनने लगेगा, हम अपने आ, काम पे जाने लगेंगे, मुस्कुर मुस्कुराने लगेंगे, सब अच्छा हो जाएगा, आप चिंता मत करिए, ठीक है? और I hope so मेरे लाइफ में भी सब अच्छा रहे, है ना? जब मैं आपके लिए प्रे करूँगी तो आप भी मेरे, आप भी मेरे लिए करेंगे ना, है ना? ठीक।
तो यहाँ पर मेरा मॉर्निंग से ब्लॉग स्टार्ट हो गया है और हम लोग नाश्ता कर रहे हैं, सुबह का ब्रेकफास्ट हो रहा है। लक्ष्य को दूध और केला दिया है और हम लोग इसमें से बिस्किट और भुजिया और ब्रेड बटर लगा के दो दो ब्रेड वगैरह ले लेते हैं अपना। उसके बाद फिर दोपहर का खाना अपना बनाने में स्टार्ट कर देते हैं, अपना लग जाते हैं काम पे। तो मैं भी लक्ष्य के साथ ही नाश्ता कर रही हूँ। इसके पापा जो है वो नहाने गए हैं, उसके बाद फिर उनको भी नाश्ता दे दूँगी। वो चाय तो लेते नहीं हैं तो नींबू की शिकंजी या फिर शरबत वगैरह कुछ भी बना देती हूँ तो वो ले लेते हैं और ब्रेड बिस्किट भी ले लेते हैं। और उसके बाद फिर हम लोग खाना बना लेते हैं। और खाना तो कभी कैसा कभी कैसा चलता ही रहता है। जो मेरे हस्बैंड बोलते हैं वही हम लोग बनाते हैं, वही खाते हैं हम लोग। और ये सामान हमने आज से तीन दिन पहले मंगवाया था। मैंने आपको बताया था कुछ सब्जियाँ, कुछ किराने का सामान लेके आए थे। प्रीवियस वीडियो में आपने देखा होगा। तो मैंने सारा सामान एक झोले में भर के एक साइड में रख दिया था। तीन दिन के बाद मैंने आज खोला है तो मैं सभी सामान को डिब्बों में भर रही हूँ। सारे डिब्बे मैंने मांजे नहीं हैं, धोए नहीं हैं, बस केवल गीले कपड़े से उनको पोंछ रही हूँ। मैं कितना पहले वाले घर में थी तब धोए थे, मांजे थे, उसके बाद जब यहाँ शिफ्ट हुई थी तब भी मैंने धोए मांजे थे, थोड़े थोड़े साफ़ कर लिए थे। उसके बाद आज फिर इनका नंबर आया है तो मैं मांज धो नहीं रही हूँ, बस केवल गीले कपड़े से साफ़ करके जो भी सामान है किराने का मेरे हस्बैंड आज लाए हैं और जो कुछ पहले का भी रखा था ज़रूरत का सामान तो वो सारा हम इस डिब्बों में शिफ्ट कर रहे हैं, सारा लगा रहे हैं और सोच सोच के कहाँ क्या कैसे रखना है, क्या क्या चीज़ें। कुछ पिंक कलर के मेरे डिब्बे हैं, मैंने वहाँ स्लैब पे लगा रखे हैं और कुछ छोटी छोटी डिब्बियाँ हैं, उनमें भी सारे मसाले, सभी चीज़ें उनमें भी भर रखी हैं और इन बड़े बड़े डिब्बों में भी कुछ ना कुछ भरी रखा है। गृहस्थी में कितना सामान होता है तब भी कम पड़ ही जाता है कि आज ये नहीं बचा, आज वो नहीं बचा, ये ख़त्म हो गया, वो ख़त्म हो गया, कुछ ना कुछ लगा ही रहता है। और सामने लक्ष्य जो है शैम्पू और कंडीशनर की जो माला है उनसे खेल रहे हैं, ग्लिसरीन गुलाब जल की बॉटल्स हैं उनको, उनसे भी खेल रहे हैं। लक्ष्य ने अभी नहाया नहीं है, चाय नाश्ता हो गया है उनका और अब वो थोड़ी देर खेलेंगे, उसके बाद फिर नहाएंगे, उसके बाद फिर मैं उन्हें एक घंटे बैठ कर पढ़ने के लिए बोलूँगी। कभी वो पढ़ते हैं, कभी ड्राइंग करते हैं, कभी कुछ कभी कुछ करते ही रहते हैं थोड़ा थोड़ा। और मैं भी मना नहीं करती हूँ, अब कितना पढ़ाएंगे, कितना याद करवाएंगे, वो उनको एक बार बताने से सभी चीज़ें याद भी हो जाती हैं तो वो कर लेते हैं। तो फिर मैं ज़्यादा बर्डन नहीं डालती हूँ और थोड़ा बहुत मोबाइल तो फिर देखते ही हैं, मोबाइल तो आजकल बच्चे सभी देखते हैं तो थोड़ा बहुत देखते हैं, ज़्यादा नहीं। ज़्यादातर स्टोरी देखते हैं, तो वो स्टोरी जो होती हैं वो शिक्षाप्रद होती हैं, अच्छी होती हैं, तो हम लोग भी देखते हैं, हम लोग को भी अच्छा लगता है। तो ये सारा सामान मैंने भर दिया है, साबुन वगैरह भी मंगवाए थे। अब किचन में, घर गृहस्थी में कुछ ना कुछ सामान गृहस्थी का लगा ही रहता है, कुछ ना कुछ ख़त्म होता ही रहता है। ये ख़त्म हो गया, आज वो ख़त्म हो गया। गृहस्थी तो एक कुआं है, जितना भी डालो आप, जितना भी डालो वो भरता ही नहीं, कभी ख़त्म चीज़ें, कहीं कुछ ख़त्म, कहीं कुछ ख़त्म, ऐसा बना ही रहता है। तो मैंने सारा सामान भर दिया है, कुछ सामान और रह गया है उसको भी मैं सारा फिल कर रही हूँ, सारा भर रही हूँ डिब्बों में। एक मैंने नाश्ते का डिब्बा बना के रखा हुआ है जिसमें भुजिया, ब्रेड, बिस्किट, नमकीन, मैगी के पैकेट और सारी चीज़ें मैं उसमें रख देती हूँ और वो डब्बा नीचे ही रखे रहती हूँ। बाकी के सारे डिब्बे कुर्सी पे चढ़ के, स्लैब पे चढ़ के मैं ऊपर रख देती हूँ अलमारी में। और ये वाला डिब्बा मैं नीचे उतार लेती हूँ, जिसे जब जो चीज़ लगती है लक्ष्य को, लक्ष्य के पापा को, मुझे, तो हम लोग सीधा यही डब्बा उठा लेते हैं और इसी में से चाय के समय या फिर शाम के समय जिसे जो भी चीज़ की ज़रूरत लगती है वो इसमें से निकाल लेता है। नमकीन है, बिस्किट है, टोस्ट है, ब्रेड है, जो भी चीज़ें लगती हैं वो ले लेते हैं। अब मैं यहाँ पर मैंने चाय पत्ती मंगाई थी तो थोड़ी रह गई थी डिब्बे में, तो मैंने सोचा चलो इसमें फिल करके रख लेती हूँ, क्योंकि ये डिब्बे फिर मैं ऊपर चढ़ा दूँगी, फिर कुर्सी पे चढ़ के, स्लैब पे चढ़ के फिर मुझे उठाना पड़ेगा। इससे अच्छा है कि पहले ही डिब्बों में भर के रख लेती हूँ, जो भी चीज़ें ज़रूरत की हैं उनको निकाल लेती हूँ। वैसे चाय तो सिर्फ मैं ही लेती हूँ, बाकी मेरे हस्बैंड या मेरा बच्चा तो पीता नहीं है, तो मेरा एक डिब्बा जो मैंने भरा है वो बहुत दिनों तक चलता रहता है। सारे डिब्बों में सामान भर दिया है, साफ़ कर दिया, मैं इनको उठा के ऊपर रख दूँगी।
इस समय दोपहर के साढ़े बारह बज रहे हैं और मैं बनाने जा रही हूँ दोपहर का खाना। दोपहर के खाने में पता है क्या बन रहा है? पानी बतासे और ढोकले, खमन। वो पानी बतासे दिख रहा है ना आपको? वो मेरे हस्बैंड को रास नहीं आ रहे। क्यों टंगे हैं? बनाओ ना, क्यों टंगे हैं? मैं कब से लेके आया हूँ? बनाओ ना। तो आज के दोपहर के खाने में पानी बतासे कोई क्या खाने में होते हैं क्या? पर मेरे यहाँ होते हैं। ठीक है? जो husband को पसंद है खाने में, जो मेरे बच्चे को पसंद है, वही तो बनाऊँगी। मैं अपने अकेले के लिए थोड़ा ना बनाऊँगी। तो आज हो रही है हमारे यहाँ खमन की पार्टी और पानी बताशे की। ठीक है?
तो फिर मैंने दोपहर के खाने के लिए, पानी बताशे के लिए मैंने एक तरफ़ आलू उबालने के लिए चढ़ा दिए हैं और उसी में मैंने कैरी डाल दी है तो दोनों चीज़ें एक साथ उबल जाएँगी और साथ ही साथ मैंने खमन का भी जो मिक्सचर है उसको भी मैं घोल बना के रख रही हूँ। थोड़ी देर के लिए घोल बना के रख दूँगी, उसके बाद फिर मैं उसका जो खमन का जो स्टैंड होता है उसमें डाल के खमन बना लूँगी। अब आज उनकी ऐसी मर्ज़ी है तो वैसे ही अच्छा है। रोज़ रोज़ दाल, चावल, सब्ज़ी, रोटी खा के भी वो ऊब जाते हैं और जो मेरे हस्बैंड कहते हैं मैं वही बनाती हूँ। और मुझे भी अच्छा लगता है अपने बच्चे की पसंद का बनाना, अपने हस्बैंड की पसंद की चीज़ें बनाना। और देखो जो चीज़ें जो लोग मन से खाएँ, दिल से खाएँ तो अच्छा भी है। हम उल्टा सीधा कुछ बना के रख दें, वो मुँह बनाएँ, उनको खाने में अच्छा ना लगे या फिर वो मन से ना खाएँ तो ये भी अच्छा नहीं लगता है। आप देख रहे होंगे कि मैंने खमन का भी बैटर बना के रख दिया है और इसके बाद अब मैं पानी बताशे का जो पानी बनाऊँगी उसके लिए मैंने हरी मिर्ची और धनिया और इसमें थोड़ा सा पुदीन हरा की पत्तियाँ भी मैं डाल दूँगी तो इसको मिक्सर में अच्छे से चला लूँगी। इसका एक पेस्ट टाइप का बन जाएगा पतला पतला सा तो मैं सीधा उसी पानी में ऐड कर दूँगी। बस फिर मैं लाल लाल मिर्ची इसमें ऐड नहीं करूँगी, लाल मिर्ची नहीं डालती हूँ क्योंकि बच्चा भी पिएगा, बस हरी मिर्ची चार पाँच डाल दूँगी। बस फिर अगर लगेगी तो अपने हिसाब से आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जितनी जिसको लगनी है मिर्ची, लाल भी डाल सकते हैं, हरी भी डाल सकते हैं। तो मैं फ़िलहाल तो अभी थोड़ी ही डालूँगी। तो मैंने मिक्सर में सारी चीज़ें रख ली हैं और अब मैं मिक्सर मिक्सर चला रही हूँ पानी बताशे का पानी बनाने के लिए। मैंने गैस पर एक तरफ़ खमन का चढ़ा दिया है और दूसरा जो आलू और कैरी उबाल के रखे थे उनको ठंडा करने के लिए रख दिया है। जब तक वो ठंडे हो रहे हैं और खमन बन रहा है तब तक मैंने सोचा ये खरबूजा भी काट कर छील कर रख देती हूँ। जब तक खाने का समय आएगा तब तक ये ठंडे हो जाएँगे।
लक से रहा नहीं गया तो वो तो काटते ही काटते से एक पीस ले लिया उन्होंने खाने के लिए। और क्या है, बच्चा है, कोई बात नहीं है, बच्चों के लिए ही तो सारी चीज़ें होती हैं। होता है कि फालतू की चीज़ें खा रहे हैं, अगर फ्रूट खाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं। आप देख रहे होंगे यहाँ पे खमन बन के तैयार हो गया है। मैंने दो प्लेट भर के बनाया है और साथ ही साथ ये देखिए मैंने कच्ची कैरी का पानी बनाया है। कच्ची कैरी उबाल ली थी और पानी में मसल ली थी तो ऐसा पानी बन गया था। और जो मैंने मिर्ची, धनिया और पुदीन का, पुदीने का जो पेस्ट बनाया था वो मैंने इसी में ऐड कर दिया है। अब इसमें मैं और भी चीज़ें डालूँगी। सबसे पहले मैंने इसमें डाला है काला नमक। ये देखिए काला नमक डाल दिया है। और इसमें अब मैं डाल रही हूँ ये भुना भुना हुआ जीरा और इसी में मैंने सौंफ भी भून ली थी और उसको पीस लिया है अच्छे से, तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और ये हींग डाल दी है। बहुत से लोग तड़का लगाते हैं पर मैं सीधा डायरेक्ट डाल देती हूँ। थोड़ी सौंफ ऊपर से भी डाल दी है, अच्छा टेस्ट आएगा। और इसके बाद अब मैं डाल रही हूँ इसमें ये पानीपुरी मसाला। पानीपुरी मसाला से भी बहुत ही अच्छा टेस्ट हो जाता है। पानीपुरी मसाला तो फिर पड़ता ही है, डाला ही जाता है। और ये बूंदी और थोड़ी सी धनिया, ये बन के तैयार हो गया हमारा पानीपुरी का मसाला। और ये मैंने दो प्लेट्स भर के खमन के बनाए थे, उनको निकाल लिया है। और अब मैं इसमें तड़का लगा रही हूँ, जिसमें मैंने थोड़ा सा दो चम्मच रिफाइंड ऑयल लिया है और इसमें राई डाली है और ये मैंने कड़ी पत्ते डाल दिए हैं। कड़ी पत्ते भुन गए हैं तो मैंने थोड़ा सा पानी डाला है और इसी में अब मैं इसमें थोड़ी सी एक चम्मच चीनी डाल रही हूँ और इसके बाद फिर इसमें दो चार बूंदें नींबू की डाल दूँगी। ये दो चार बूंदें मैंने नींबू की डाल दी है। दोस्तों, मैं इसमें एक चीज़ डालना भूल गई हूँ और बिल्कुल दिमाग से ही निकल गया। वो कौन सी चीज़ है, आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि मैंने क्या चीज़ इसमें मिस कर दी है और मैंने क्या नहीं डाला है। बिल्कुल दिमाग से निकल गया कि वो भी डाला जाता है। मैंने उसका तो उसको तो डाला ही नहीं है। तो आप बताइएगा कि वो क्या चीज़ है जो मैं खमण में डालना भूल गई, ठीक है? और ये पानी जो है वो मैंने खमण में डाल दिया है। आप चाहें तो इनको सूखे भी निकाल के काट के ले सकते हैं और आप चाहें तो इस तरीके से पानी पानी वाले भी बना सकते हैं। हम लोगों को ये पानी वाले अच्छे लगते हैं, वो बहुत ज़्यादा सूखे सूखे लगते हैं, तो हम लोग ये पानी वाले ज़्यादा पसंद करते हैं। पानी सोख लेते हैं तो मीठे मीठे खट्टे मीठे बहुत ही अच्छे और टेस्टी लगते हैं। ये मैं प्रॉपर काट रही हूँ और यहाँ पर ये हम लोगों के पानी बतासे और खमन और खरबूजा, ये सारी चीज़ें दोपहर के खाने में खाई जा रही हैं। तो मेरे जितने भी व्यूवर्स हैं और जो इस समय मुझे स्क्रीन पर देख रहे हैं वो सभी लोग मेरी पार्टी में इनवाइटेड हैं। तो आप सभी का आमंत्रण है मेरे यहाँ। तो मेरा ये आज का वीडियो था, आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरा सपोर्ट करें दोस्तों। मुझे इस समय आपकी सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और मेरे वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और ऐसे महामारी के माहौल में बिल्कुल भी दुखी मत हो, निराश मत हो। एक समय ऐसा आएगा कि हम इससे निकल आएंगे दोस्तों, ठीक है। Thank you, bye bye.